हलो दोस्तो वेलकम बैक तो माई चैनल और गाईस देखो आज में यह फेरी का डिजाइन बनाऊंगा स्विच बोड के उपर इसका ड्राइंग भी मैंने कंप्लीट कर लिये हैं ठीक है तो अब इसका कलर करेंगे तो जैसे कि मैंने अगले वीडियो में बोला था कि हम पहले बॉर्डर कर लेंगे ठीक है तो पहले में बॉर्डर कर लेता हूं इसे भी फूल ब्लैक से ही करेंगे हुआ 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 है तो झाल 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 ऐसे करके हम पूरा पिक्चर बना लेंगे ठीक है इसको बनाने से थोड़ा ध्यान से बनाना होगा क्योंकि ज्यादा मोटा ज्यादा पतला होगा तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा तो धीरे धीरे बनाओ झाल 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 पत्ते बनाने हैं ऐसे ही सेम तरीके से पत्ते बनाएंगे आप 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 पंक यह फियरी है तो पंक तो हो गाई और पंक मैं अपने मर्जी से बनाओंगा इसलिए मैंने स्केच नहीं किया ठीक है मैं जैसे मेरा आपका मन हो वैसे ही बनाना आप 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 जोँदो से लोगा है कि यह पापा की पड़ी है शीर आज है कि मैंने बना लिया ठीक है यह अब खुद के डिजाइन से बना सकते हो मतलब कुछ भी आपका मन हो क्योंकि फ्यारीका पंक आपका बस डिजाइन दिखने में अच्छा होना चाहिए बस और कुछ नहीं मैंने इस बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया मैंने ज्यादा मेहनत नहीं किया कुछ भी नहीं किया बस सिंपल ऐसे डिजाइन बना दिया ठीक है तो कैसे लगा बताना कमेंट में और अच्छा लगी तो लाइक करना और सो मुट